हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham e classes में। जैसा आप सभी को पता है, हर संडे हमारा एक कंप्लीट 50 प्रश्नों का मॉडल पेपर होता है, परंतु आज हम 50 नहीं पूरे 100 प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके सामान्य विज्ञान के होंगे। यदि आपका भी आर्मी में जाने का सपना है, आप भी आर्मी के एग्जाम की तैयारी करते हैं, तो ये 100 प्रश्न सामान्य विज्ञान के आपको आने ही चाहिए। सभी प्रश्न very very important and expected हैं। भले ही आपके एग्जाम army gd है, क्लर्क है, ट्रेड्समैन है, टेक्निकल है, आज की क्लास आप सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अपना कंप्लीट टेस्ट लगाइएगा, 100 प्रश्न लगातार हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए अपनी क्लास शुरू करते हैं। तो प्रश्नों की संख्या यहाँ पे आपकी 100 होने वाली है और आपको मैं टारगेट दे रहा हूँ 85 प्लस प्रश्न ठीक करने का। 85 आप स्कोर आराम से कर सकते हैं। अपना कंप्लीट टेस्ट लगाइएगा। लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों होने वाली है। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर जल्दी से आंसर देना है। किसी भी प्रश्न के आज ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे क्योंकि प्रश्नों की संख्या 100 है। मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा और आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा, आपको मेरे से पहले आंसर देना है। पहला प्रश्न, किस शाखा के अंतर्गत रेशम के कीड़े का होता है? रेशम के कीड़े का अध्ययन होता है, राइट। तो रेशम के कीड़े का अध्ययन होता है सेरीकल्चर के अंतर्गत। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है, इसका आंसर देंगे जल्दी से। विश्व में सर्वप्रथम हृदय प्रत्यारोपण किसके द्वारा किया गया? विश्व में सर्वप्रथम हृदय प्रत्यारोपण, ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया है क्रिश्चियन बर्नार्ड, उनका राइट आंसर होगा। और भारत में किसने किया था? तो पी वेणुगोपाल ने। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने, कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी साइटोलॉजी। कॉस्मोलॉजी ब्रह्मांड का अध्ययन होता है, हिस्टोलॉजी ऊतकों का अध्ययन होता है और न्यूरोलॉजी होता है तंत्रिका तंत्र का अध्ययन। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, जल्दी से इसका आंसर देंगे। स्थिरता पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है, यह किसका नियम है? देखिए क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी बॉयल का नियम। आपसे एग्जाम में एवोगैड्रो का नियम पूछा जा चुका है, तो चार्ल्स का नियम, एवोगैड्रो का नियम, बॉयल का नियम और न्यूटन का नियम आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, इसका आंसर दे दो। संवेग को दो गुणा करने पर गतिज ऊर्जा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
संवेग को दो गुणा करने पर गतिज ऊर्जा चार गुणा हो जाएगी। ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने, जल्दी से इसका आंसर देंगे। ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? फटाफट से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे सौ की सौ। ऊर्जा का एसआई मात्रक, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा जूल। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेवन, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं? खाद्य ऊर्जा को किस इकाई में माप सकते हैं? तो जिन्होंने भी इसका राइट आंसर ऑप्शन बी दिया है कैलोरी, उनका करेक्ट होगा जी। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने, विद्युत धारा की इकाई क्या है? विद्युत धारा की इकाई, करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन ए होगा एम्पियर। और ओम आपको पता होना चाहिए प्रतिरोध का मात्रक होता है। वाट आपका पावर है, जूल आपका ऊर्जा। और क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था क्या होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था, ऑप्शन डी जिन्होंने आंसर दिया है प्लाज्मा, उनका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने, एंथोलॉजी निम्न में से किसका अध्ययन है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, एंथोलॉजी निम्न में से किसका अध्ययन है? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा इसका, फूलों का अध्ययन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एसआई पद्धति में लेंस की इकाई को क्या कहते हैं? एसआई पद्धति में लेंस की इकाई को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा डायोप्टर। क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने, जंतु विज्ञान के जनक का नाम क्या है? जंतु विज्ञान के जनक का नाम क्या है? जिन्होंने आंसर ऑप्शन बी को दिया है अरस्तु, उनका करेक्ट आंसर होगा जी। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने, किसके द्वारा इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी? आसान सा प्रश्न है, सभी को आंसर पता होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? न्यूटन की गति का पहला नियम क्या कहलाता है?
ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होगा, लॉ ऑफ इनर्टिया, जड़त्व का नियम, और इसको गैलीलियो का नियम भी बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपके सामने, इसका आंसर दे दो जल्दी से। सबसे अधिक भेदन क्षमता किस किरण की होती है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर मैच करेंगे। जिन्होंने ऑप्शन बी दिया है उनका करेक्ट आंसर होगा। देखिएगा, आंसर देने के लिए आपको ज़्यादा समय नहीं दूंगा। यदि आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप सेशन को बीच में रोक लिया करो। किसी भी प्रश्न के ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे। प्रश्नों की संख्या सौ है। धूप के चश्मे के लिए किस कांच का प्रयोग किया जाता है? बताओ जी जल्दी से। ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया है क्रुक्स कांच, उनका करेक्ट आंसर होगा। पायरेक्स कांच पता होना चाहिए, प्रयोगशाला के उपकरण बनाने में यूज होता है। सोडा कांच क्या होता है? बोतल और आपकी ट्यूबलाइट में यूज होता है सोडा कांच, ये ध्यान रखिएगा। चलो क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपके सामने, ईईजी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? ईईजी करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी होगा, मस्तिष्क के लिए किया जाता है। और हृदय के लिए आपका क्या होता है? ईसीजी। क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने स्क्रीन पर, तपेदिक नामक बीमारी किसके कारण होती है? तपेदिक नामक बीमारी किसके कारण होती है? Mycobacterium tuberculosis. Option B right answer होगा इसका, जीवाणु। जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर दो, निम्न में से क्या शहद का प्रमुख घटक है? बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, शहद का प्रमुख घटक क्या है? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका, फ्रक्टोज। जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने, शरीर में विटामिन ए का संचय कहां पर होता है? विटामिन ए का संचय शरीर में कहां पर होता है? राइट आंसर होगा इसका option B, liver. Question number twenty one का आंसर देंगे, आंवला किस विटामिन का सबसे अच्छा स्रोत है? आंवला विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। जल्दी जल्दी आंसर दो फटाफट से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर दो जल्दी से। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने में कौन सा खनिज आवश्यक है? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, पोटेशियम।
क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने, पालक के पत्तों में सबसे अधिक मात्रा किसकी होती है? पालक के पत्तों में सबसे अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा आपका। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने है, किस रक्त समूह को सर्वदाता कहा जाता है, यूनिवर्सल डोनर? तो ओ नेगेटिव, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। जिन्होंने ऑप्शन ए को दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर दो, किस रक्त समूह को सर्वग्राही कहा जाता है? तो ए बी को बोलते हैं, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, सबसे अधिक लोहे की मात्रा किसमें पाई जाती है? जिन्होंने आंसर ऑप्शन ए को दिया है ग्रीन वेजिटेबल्स, उनका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, शरीर का अधिकांश भाग किसका बना होता है? बताओ जी जल्दी से। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, इसका जल। हमारे शरीर में करीब 70% तक जल की मात्रा होती है। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने, शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संग्रह निम्न में से किस रूप में होता है? कार्बोहाइड्रेट्स का संग्रह किस रूप में होता है? तो आंसर मैच करो साथ साथ, जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है ग्लाइकोजन, उनका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने, मछलियों के यकृत तेल में किस विटामिन की प्रचुर मात्रा होती है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, विटामिन डी की मात्रा होती है प्रचुर मात्रा में। क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर दो जल्दी से, गाय के दूध का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? गाय के दूध का पीला रंग, ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया है कैरोटीन, उनका करेक्ट होगा। गाय के दूध का सफेद रंग होता है केसिन के कारण। चले आगे, चलो क्वेश्चन नंबर 31 आपके सामने है, इसका आंसर जल्दी से दे दो, very very important. Pressure cooker में खाना कम समय में तैयार होता है क्योंकि, क्योंकि क्योंकि दाब बढ़ने से जल का क्वथनांक भी बढ़ जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर किया है। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर दे दो जल्दी से। सिरके में कौन सा अम्ल मौजूद होता है? आंसर देंगे। और देखिए आपके लिए पूरे सौ प्रश्न का वीडियो बनाया है तो आज तो लाइक बनता है। हंड्रेड प्रश्न का वीडियो बनाया है, लाइक अगर आपने अभी तक नहीं किया है, आपको सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज आपको शेयर भी करना पड़ेगा जल्दी से जल्दी आपके जो भी फ्रेंड आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, राइट। और यदि आप नए हैं, आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाएंगे, जिससे आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सिरके में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल होता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा जी। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन नष्ट होता है? छिली हुई सब्जियों को धोने से विटामिन सी नष्ट हो जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। आंसर मैच करते जाइएगा, साथ साथ आपको स्कोर बताना है क्या आपका सौ में से पचासी सही हुआ है या फिर नहीं हुआ है। किसकी अनुपस्थिति में प्रोटीन संश्लेषण कार्य संपादित नहीं होता? तो देखो प्रोटीन की फैक्ट्री बोलते हैं राइबोसोम को। यदि राइबोसोम नहीं होगा तो प्रोटीन संश्लेषण का कार्य कंप्लीट नहीं होगा। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है आपके सामने, रक्त में कितने प्रतिशत प्लाज्मा होता है? रक्त में करीब 55 से 60 प्रतिशत तक प्लाज्मा होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपके सामने, किसकी उपस्थिति के कारण रक्त का रंग लाल होता है? आसान सा प्रश्न, रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण होता है। मैच करते जाइएगा साथ साथ। थर्टी सेवन, कार्बन मोनोऑक्साइड का संकेत क्या है? कार्बन मोनोऑक्साइड का संकेत होता है सीओ, Na होता है सोडियम का। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, पैलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? करेक्ट आंसर जिन्होंने ऑप्शन सी को दिया है जीवाश्म फॉसिल्स, उनका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे चलते हैं, जल्दी से आंसर देंगे। जंतुओं में होने वाला फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है?
फुट एंड माउथ रोग तो ये होता है वायरस के कारण। ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 40 आपके सामने, एथलीट फुट नामक बीमारी किसके कारण से होती है? बताओ जी जल्दी से। एथलीट फुट नामक बीमारी होती है कवक से। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 41 है, मलेरिया की खोज किस वैज्ञानिक ने की? मलेरिया की खोज, which scientist discovered malaria? Option इसका डी राइट आंसर होगा, रोनाल्ड रॉस। क्वेश्चन नंबर 42, रक्त का थक्का जमाने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो ब्लड क्लॉटिंग के लिए जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी दिया है ना, विटामिन के, उनका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 43 आपके सामने है, किसके द्वारा जीन शब्द का प्रतिपादन किया गया? देखो जीन शब्द की बात कर रहा है तो जीन शब्द का प्रतिपादन जोहानसन ने किया था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा जी। क्वेश्चन नंबर 44 का आंसर जल्दी से दे दो। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक अंतःस्रावी तथा बहिर्स्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? ऑप्शन बी आप इसको आंसर ध्यान रखेंगे, अग्नाशय करेक्ट आंसर होगा। अग्नाशय अंतर्स्रावी और बहिर्स्रावी दोनों की तरह कार्य करती है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। 45, शरीर में संक्रमण को रोकने के लिए कौन सा विटामिन मदद करता है? सही जवाब होगा इसका option A vitamin A. Question number 46 है आपके सामने, आंसर देंगे। धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है? धान का खैरा रोग किसकी कमी के कारण होता है? जिन्होंने भी राइट आंसर ऑप्शन सी को दिया है जिंक, उनका करेक्ट आंसर होगा। इसमें करीब 60-70% क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के हैं, बाकी कुछ क्वेश्चन आपके अच्छे हैं, नए हैं। किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चाकू से काटी जा सकने वाली धातु। राइट आंसर मैच करेंगे जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है सोडियम। सोडियम को चाकू से काटा जा सकता है जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके सामने 48, कौन सी धातु ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती? और देखो ये वाला क्वेश्चन मैंने आपसे कल भी पूछा था कम्युनिटी में, बट मैंने लिखा था कौन सी अधातु जो है तरल अवस्था में होती है। तो इसका भी आंसर बहुत सारे बच्चों ने गलत दिया है, करीब 70% विद्यार्थियों ने इसका आंसर अभी भी गलत दिया है। जाके कम्युनिटी चेक कर लेना। देखो धातु जो ठोस अवस्था में नहीं पाई जाती वो होती है मरकरी, और अधा-, अधातु क्या होती है? ब्रोमीन होती है, जो कि तरल अवस्था में पाई जाती है। समझ गए? चलो क्वेश्चन नंबर 49 आपके सामने है, एंटीमनी क्या है? एंटीमनी क्या है? तो आंसर मैच करेंगे, जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उपधातु, उनका राइट आंसर होगा। और क्वेश्चन नंबर 50 आपके सामने, कौन सी धातु बिजली की अच्छी सुचालक होती है? बिजली की सबसे अच्छी सुचालक धातु, राइट आंसर ऑप्शन इसका ए होगा चांदी, और दूसरे नंबर पे आता है तांबा। तो यहाँ पे 50 क्वेश्चन कंप्लीट है। क्वेश्चन नंबर 51 जल्दी से शुरू करेंगे, फटाफट से खत्म करना है टेस्ट। फोटोग्राफी में कौन सा तत्व उपयोगी होता है? फोटोग्राफी में कौन सा तत्व उपयोगी होता है? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा सिल्वर ब्रोमाइड, और एक और होता है सोडियम थायोसल्फेट। क्वेश्चन नंबर 52 आपके सामने, नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of blue vitriol? Correct answer match करेंगे जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है कॉपर सल्फेट। क्वेश्चन नंबर 53 आपके सामने, सबसे कठोर धातु कौन सी है? क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। राइट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका प्लेटिनम। क्वेश्चन नंबर 54 पे चलते हैं, किस धातु को सफेद सोना भी कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सफेद सोना किस धातु को बोलते हैं? तो प्लेटिनम। क्वेश्चन नंबर 55 आपके सामने, विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? बहुत बार पूछा गया प्रश्न आपके सामने। विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा जी। ओके, क्वेश्चन नंबर 56 का आंसर दे दो, कौन सी धातु ट्रांजिस्टर के रूप में प्रयुक्त होती है? Very very important question, transistor के रूप में प्रयोग होने वाली धातु, सही जवाब होगा option A germanium. Question number 57 आपके सामने, निम्न में से सामान्य किस्म का कोयला कौन सा है?
सामान्य किस्म का कोयला की बात करेंगे तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा बिटुमिनस कोयला। और देखो लिग्नाइट कोयला को भूरा कोयला कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और सबसे उच्च कोटि का कोयला होता है एंथ्रासाइट कोयला, सबसे उच्च कोटि का कोयला। ओके, सबसे अधिक कार्बन की मात्रा इसमें होती है। चलो क्वेश्चन नंबर 58 आपके सामने, प्रकृति में सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है प्रकृति में? करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी डायमंड यानी कि हीरा। सबसे कठोर पदार्थ होता है हीरा। क्वेश्चन नंबर 59 है, हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु कौन सी है? What is the metal present in haemoglobin? Answer जल्दी से दीजिएगा इस प्रश्न का। हीमोग्लोबिन में उपस्थित धातु होती है लोहा, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 60 आपके सामने, संचायक बैटरी में कौन सी धातु का प्रयोग होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी। संचायक बैटरी में सीसा प्रयोग होता है, लेड आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। आंसर मैच करते जाइएगा सभी प्रश्न के, सभी प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी। बॉक्साइट किस धातु का मुख्य अयस्क है? बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तो एल्यूमिनियम, जो ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं उनका राइट आंसर होगा। फिर से बोलूंगा, यदि आपको आंसर देने के लिए और समय चाहिए तो आप वीडियो को बीच में रोक लिया करो। हेमेटाइट किस धातु का मुख्य अयस्क है? हेमेटाइट किस धातु का मुख्य अयस्क है? ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा लोहा। क्वेश्चन नंबर 63 है आपके सामने, समुद्र में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला पदार्थ, ऑप्शन ए करेक्ट होगा सोडियम। ओके, सोडियम हो गया, आयोडीन आपके एग्जाम में आएगा, या फिर लोहा, लोहा कह रहा हूं सॉरी, नमक। ठीक है, तो ये सभी समुद्र में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? Sodium chloride. Question number 64 का आंसर देंगे, पीतल निम्न में से किस धातु का मिश्रण है? पीतल, कॉपर और जिंक का मिश्रण है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा।
65 नंबर क्वेश्चन, रेडियम की खोज किसके द्वारा की गई? देखो, एक होता है आपका रेडियो एक्टिवता जिसकी खोज हेनरी बेक्वेरल ने की है। अगर रेडियम की बात करेंगे तो मैडम क्यूरी आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। 66 नंबर क्वेश्चन है, भाप इंजन का आविष्कार किसने किया? भाप इंजन का आविष्कार, करेक्ट आंसर इसका जिन्होंने भी ऑप्शन बी दिया है उनका करेक्ट होगा James Watt. Question number 67 आपके सामने, पीएच स्केल के खोजकर्ता कौन है? पीएच स्केल पता है ना, जैसे जल का पीएच मान, ब्लड का पीएच मान, तो जो पीएच स्केल जिन्होंने बनाया था वो बनाया था पीएल सारेंसन ने। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट 68 नंबर, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो इसमें समय देने की जरूरत नहीं है आपको। ऑप्शन जिन्होंने ए आंसर दिया है लीवर, उनका करेक्ट आंसर होगा। ओके, सबसे छोटी कौन सी है? पिट्यूटरी है। नेक्स्ट है आपके सामने 69, शरीर का उत्तम, शरीर का सबसे कठोर भाग कौन सा है? मानव शरीर का सबसे कठोर भाग होता है दांत का इनेमल। ऑप्शन सी सभी ने सही आंसर दिया है। क्वेश्चन नंबर 70 पे चलते हैं, जल्दी से आंसर दिया करो जी। स्टेपिज नामक अस्थि कहाँ पर पाई जाती है? मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिज और ये हमारे कान में पाई जाती है। ऑप्शन ए जिन्होंने आंसर दिया है उनका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 71 पे चलते हैं, मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी है? मांसपेशियों की संख्या, what is the total number of muscles in the human body? Correct answer option B होगा छह सौ उनतालीस। क्वेश्चन नंबर 72 है, बल का एसआई मात्रक क्या है? बहुत ही आसान, बहुत ही इजी क्वेश्चन। बल का एसआई मात्रक क्या है? ऑप्शन ए आंसर होगा इसका न्यूटन। क्वेश्चन नंबर 73 आपके सामने, विभवांतर का मात्रक क्या है? लो जी, इसका आंसर देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट, ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होगा। विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। वाट किसकी इकाई है? पावर यानी कि शक्ति की इकाई है। 74 आपके सामने, पायरोमीटर का प्रयोग क्या मापने में करते हैं? बताओ जी आंसर जल्दी से। पायरोमीटर का प्रयोग करते हैं उच्च तापमान नापने के लिए, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 75 आपके सामने है, पानी का घनत्व कितने डिग्री पर अधिक होता है? पूछा गया प्रश्न आपके एग्जाम में, पानी का घनत्व 4 डिग्री पर अधिक होता है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। और 4 डिग्री पर आयतन कम होगा, ये आप ध्यान रखेंगे। 76 आपके सामने है, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन बी दिया है अवतल लेंस, उनका राइट आंसर होगा। दूर दृष्टि के लिए आपका उत्तल लेंस होता है। क्वेश्चन नंबर 77, शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित होता है? आयोडीन शरीर के किस अंग में होता है? तो आपको पता होना चाहिए थायराइड ग्रंथि जो कि आपके गले में होती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। 78 नंबर क्वेश्चन, कॉफी में कौन सा उत्तेजक विद्यमान रहता है? राइट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका कैफीन। मैं उम्मीद करूंगा सभी ने सही आंसर दिया होगा और सभी को आज का टेस्ट पसंद आ रहा होगा। पूरे 100 प्रश्न लगातार आपके सामने। यदि आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो देखिए लाइक कीजिएगा। लाइक के लिए मैं हर एक वीडियो में बोलता हूं और हर एक वीडियो में बोलूंगा, है ना। ये काम आप अपने आप कर दिया करो। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है बताओ जल्दी से। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा रेटिनॉल। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है 80, ब्लड कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? ब्लड कैंसर को आमतौर पर ल्यूकेमिया बोलते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 81 आपके सामने है, कीमोथेरेपी का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में करते हैं? जल्दी से आंसर देंगे, कीमोथेरेपी का प्रयोग। आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन बी दिया है कैंसर, उनका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 82 आपके सामने है, कौन सी बीमारी प्रोटोजोआ के कारण फैलती है? बताओ जी। इसका राइट आंसर होगा option D malaria. Question number आपके सामने 83 आपके सामने है आंसर, बच्चों में होने वाला मरास्मस रोग किसकी कमी से होता है? बिल्कुल राइट आंसर जिन्होंने ऑप्शन डी को दिया है प्रोटीन, उनका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 84 आपके सामने है, रक्त प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है? रक्त प्लाज्मा में जल का प्रतिशत, तो प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है 90%। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 85 आपके सामने है, एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? आंसर जल्दी से दीजिएगा और देखिएगा आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा शाम को, हमारे Telegram Channel पे फ्री में अपलोड कर देंगे। यदि आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, वहां पे आपको इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। और आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन होते हैं, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होना चाहिए। 86 का आंसर दो जल्दी से, ओनली 15 क्वेश्चंस लेफ्ट। किस खिलाड़ी को तत्काल ऊर्जा के लिए क्या दिया जाता है? किसी खिलाड़ी को तत्काल ऊर्जा प्रदान करने के लिए ग्लूकोज देते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा जिन्होंने ऑप्शन ए आंसर दिया है। कभी-कभी आपके एग्जाम में कार्बोहाइड्रेट्स भी आएगा तो वो भी आंसर कर देना है, उसमें भी कोई इशू नहीं है। क्वेश्चन नंबर 87 आपके सामने है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण को क्या कहा जाता है? खून के शुद्धिकरण को क्या कहते हैं? जिन्होंने आंसर ऑप्शन बी दिया है डायलिसिस, उनका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 88 आपके सामने, अत्यधिक शराब का सेवन करने से कौन सा अंग प्रभावित होता है? अत्यधिक शराब का सेवन करने से हमारा लीवर प्रभावित होता है, ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर है जी। क्वेश्चन नंबर 89 आपके सामने, शरीर में रक्त बैंक का कार्य कौन सा अंग करता है? रक्त बैंक का कार्य कौन सा अंग करता है? ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, तिल्ली यानी कि स्प्लीन, जिसको हम प्लीहा बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 आपके सामने, मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो आंसर जिन्होंने ऑप्शन ए दिया है दो, उनका करेक्ट आंसर होगा। अच्छा, मनुष्य के हृदय में होते हैं चार प्रकोष्ठ। आंसर देंगे मेंढक के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं। आंसर वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में सारे देंगे, मेंढक के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं। और क्वेश्चन नंबर 91, सिर्फ 10 क्वेश्चन बचे हैं। और यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का कार्य कौन करता है? Work to convert mechanical energy into electric energy, तो करता है डायनामो, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 92 आपके सामने, डोलोमाइट किसका प्रमुख अयस्क है? Dolomite is the major ore of calcium and magnesium, option C आपका राइट आंसर होगा। दोनों का ही अयस्क होता है डोलोमाइट। क्वेश्चन नंबर 93 आपके सामने है, दूध का खट्टा होना किसके कारण संभव है? For what reason is milk sour?
दूध का खट्टा होना यह संभव होता है जीवाणु के कारण, बैक्टीरिया के कारण। क्वेश्चन नंबर 94 आपके सामने, किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है? देखो अभी बताया था डायलिसिस क्या है, रक्त को शुद्ध करने में का नाम होता है। और रक्त शुद्ध कहाँ होता है? हमारे किडनी में होता है। तो यानी कि जब आपकी किडनी, आपका वृक्क अच्छे से काम नहीं करेगा तब डायलिसिस किया जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 95 आपके सामने, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक थे। राइट आंसर होगा इसका, जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है हरगोविंद खुराना, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 96 का आंसर दो जल्दी से। शुष्क ठोस बर्फ का सही सूत्र क्या है? What is the correct formula for dry solid ice? बिल्कुल राइट आंसर इसका ऑप्शन ए होगा CO2, शुष्क ठोस बर्फ का सही सूत्र होता है। क्वेश्चन नंबर 97 आपके सामने, चांदी का संकेत क्या है? What is the silver sign? What is the sign of silver? Correct answer option A होगा आपका Ag। और AU क्या है? यह सोने का संकेत होता है। ओके, Fe क्या है? यह लोहे का संकेत होता है। चलो नेक्स्ट है क्वेश्चन आपके सामने 98, आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया? आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन, तो देखो ऑप्शन बी आपको आंसर देना है मोसले। यदि आपको बोलेगा सिर्फ और सिर्फ आवर्त सारणी का प्रतिपादन, तब आपका आंसर मेंडलीफ होगा। और आधुनिक आवर्त सारणी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल तो मोसले आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर 99 आपके सामने जी, किसे वनस्पति विज्ञान के जनक कहा जाता है? आंसर दीजिएगा, who is called the of botany, botany's father होना चाहिए था। राइट आंसर इसका ऑप्शन डी होगा थियोफ्रेटस, ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 100, जल्दी से आंसर क्विक चाहिए मुझे सभी का, जल्दी से आंसर चाहिए जी। बंदूक चलाते समय हाथ का पीछे की ओर झटकना किसका उदाहरण है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, लास्ट क्वेश्चन। तो देखो क्रिया प्रतिक्रिया, ऑप्शन इसका सी आंसर होगा न्यूटन का तृतीय नियम। बंदूक चलाते समय हाथ का पीछे की ओर झटकना, नाव से उतरते समय नाव का पीछे की ओर चले जाना, रॉकेट का उड़ना, ये सब क्या है? न्यूटन का तृतीय नियम लागू होता है। तो जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है।
तो दोस्तों ये थे आपके 100 प्रश्न। मैं उम्मीद करूंगा आपको हमारा प्रयास जरूर अच्छा लगा होगा। कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर कमेंट करना मत भूलिएगा, आपका स्कोर कितना हुआ है आज का। और ये भी कमेंट करेंगे आपको आज की क्लास कैसी लगी, मेरा पढ़ाया हुआ आपको कैसा लगता है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।